आज आपके साथ शेयर करेंगे दही भल्ले बनाने की recipe. Welcome to my channel, मैं हूं शेफ बिलाल और आप देख रहे हैं Oghi Food Secrets। दही भल्ले खाना किसे अच्छे नहीं लगते, चटपटे से स्पाइसी से दही भल्ले आप अपने घर पे होममेड स्पाइसेस से कैसे तैयार कर सकते हैं। बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इतनी आसान रेसिपी लेके आए हूँ, चटपटे मज़ेदार से दही भल्ले। तो बनाना स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को। 300 ग्राम मैंने यहाँ पे बेसन का लिया है, आपने 300 ग्राम बेसन ले लेना है। मैंने दो चाय के कप यहाँ पे बेसन का लिया है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और इसी के साथ इसके अंदर हमने ऐड कर देना है हाफ टेबल स्पून साल्ट का। हाफ टेबल स्पून से ज़्यादा साल्ट आपने ऐड नहीं करना, वरना बहुत ज़्यादा साल्टेड हो जाएंगे। और इसी के साथ हम इसके अंदर ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून भुना हुआ ज़ीरा। ज़ीरे को मैंने थोड़ा सा भून लिया था और उसके बाद इसके अंदर हम ऐड कर देंगे ज़ीरे का। और इसी के साथ हम इसके अंदर ऐड कर देंगे मीठा सोडे का। हाफ टी स्पून यहाँ पे मैं ऐड करूँगा मीठा सोडे का। और इसी के साथ हम इसके अंदर ऐड कर देंगे पानी का। एक कप मैंने यहाँ पे पानी का लिया है। हमने यहाँ पे एक थिक सा बीटर बनाना है। हाफ कप से ज़्यादा मैंने यहाँ पे पानी को ऐड किया है और विस्क की मदद से अच्छे तरीके के साथ हमने मिक्स कर देना है और 15 से 20 मिनट हम इसे रेस्ट देंगे और उसके बाद हम इसको कुक करेंगे। भल्ले की ये रेसिपी इतनी मज़ेदार सी है, ये बेसन के भल्ले हैं, बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। एक गाढ़ा सा मिक्सचर आपने रेडी कर देना है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। फाइनली हमारा मिक्सचर जो है वो यहाँ पे रेडी हो गया है। 15 से 20 मिनट हम इसे रेस्ट देंगे और उसके बाद हम इसे कुक करेंगे। ऑयल का टेम्परेचर आपने यहाँ पे लो रखना है, हाई भी नहीं करना, वरना ये ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। ऑयल का टेम्परेचर आपने लो रखना है और हाथ की मदद से छोटे-छोटे बॉल बना के आपने ऐड कर देने हैं और 2 से 3 मिनट के अंदर ही ये बहुत ही जल्दी कुक हो जाएंगे। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड में, अपनी फैमिली में और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा Oghi Food Secrets को। हम आपके साथ ऐसी होममेड और कमर्शियल रेसिपियां शेयर करते रहेंगे। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं 2 से 3 मिनट के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे भल्ले कितने यूनिक तरीके के साथ रेडी हो रहे हैं। इन पे धीरे धीरे करके गोल्डन सा कलर आ गया है। ज़्यादा डार्क गोल्डन कलर भी आपने नहीं लाना, बस लाइट सा गोल्डन कलर आ जाए तो इसको हम निकाल देंगे और उसके बाद हमने इसको ऐड करना है पानी के अंदर। पानी के अंदर जब हम इसे ऐड करेंगे तो ये थोड़े से और फूल जाएंगे। आपने बोल के अंदर पानी ले लेना है और उसके अंदर हमने भल्ले को इस तरीके के साथ ऐड कर देना है और 5 से 10 मिनट हम इसे रेस्ट देंगे। उस तक हम अपना दही बनाते हैं। स्पून की मदद से आपने थोड़ा सा इसको डिप कर देना है। तो फाइनली हमारे भल्ले यहाँ पे हो गए हैं रेडी। अब बनाते हैं अपना दही। खट्टे मीठे बनाने के लिए हम इमली की चटनी बनाएंगे। तो इमली की एक चटनी लिक्विड सा हम बनाएंगे। 50 ग्राम मैंने यहाँ पे इमली ली है 50 ग्राम, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और इसी के अंदर मैं एक कप गर्म पानी का ऐड करूँगा। ये बहुत ही आसान वे है, इससे इसका जो एक प्यूड़ी सी होती है वो रेडी हो जाएगी। और स्पून की मदद से थोड़ा सा इसको क्रश करेंगे यानी तोड़ देंगे और मिक्स कर देंगे ताकि ये अच्छे तरीके के साथ मिक्स हो जाए। पानी थोड़ा सा गर्म होगा, फर्स्ट में आपने स्पून को ऐड करना है, बाद में आपने हाथ की मदद से इसकी जो गुठली होती है उसको आपने अच्छे तरीके के साथ मिक्स करना है। जब आप हाथ की मदद से मिक्स करेंगे तो इसका जो लिक्विड है वो थिन होता जाएगा यानी गाढ़ी हो जाएगी। ये ये बहुत ही आसानी के साथ यहाँ पे हमारी जो इमली की चटनी है वो रेडी हो जाएगी भले के लिए। कितनी मज़ेदार सी है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और इसी के साथ फाइनली हम अब बनाते हैं अपना दही, जो फाइनल स्टेप है हमारा। 500 ग्राम यानी हाफ के जी मैंने यहाँ पे दही का लिया है। प्लेन दही ले लेना है आपने, किसी भी ब्रांड का या होममेड दही भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसी के साथ हम इसके अंदर ऐड कर देंगे इमली का। इमली की जो प्यूड़ी हमने रेडी की थी टू टेबल स्पून वो ऐड कर देंगे। बहुत ही मज़ेदार से खट्टे मीठे दही भल्ले बनते हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी। और ऑनियन का ले लेना है आपने, रिंग में मैंने ऑनियन को कट किया है, एक मीडियम साइज़ का ऑनियन लिया था, उसे अच्छे तरीके के साथ मैंने वॉश किया है। जब इस रेसिपी से आप दही भल्ले बनाएंगे तो आपको बहुत ही यूनिक सा टेस्ट मिलेगा। और इसी के साथ हाफ टेबल स्पून हमने यहाँ पे ऐड करना है ज़ीरे का। और इसी के साथ हम इसके अंदर ऐड कर देंगे क्रश चिली का। क्रश चिली ली है मैंने यहाँ पे हाफ टेबल स्पून। आप स्पाइसी लेवल अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। और शुगर ऐड करेंगे इसको थोड़ा सा मीठा बनाने के लिए, दही यानी हमारा थोड़ा मीठा हो, वन टेबल स्पून। और इसी के साथ हम इसके अंदर ऐड करेंगे वन टेबल स्पून भर के चाट मसाले का। साल्ट का आपने इस्तेमाल नहीं करना, चाट मसाले के अंदर ऑलरेडी साल्ट होता है। एक कप पानी का ऐड करेंगे ताकि हमारा दही जो है वो लिक्विड की शक्ल में आ जाए। और विस्क की मदद से अच्छे तरीके के साथ मिक्स कर देंगे ताकि दही बड़े का जो दही है वो अच्छे तरीके के साथ मिक्स हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह से हमारा खट्टा मीठा सा दही यहाँ पे रेडी हो गया है, एक लिक्विड की शक्ल में आ गया है। ना ज़्यादा थिक लिक्विड आपने बनाना है, ना ज़्यादा थिन बनाना है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं गाढ़ा सा एक लिक्विड आपने दही रेडी कर देना है। अब इसे करते हैं डिश आउट और दिखाते हैं आपको फाइनल लुक। कोशिश किया करें कि फूड की प्रेजेंटेशन करना सीखें, फूड को एक नई लुक दें, अपनी फैमिली को, अपने गेस्ट को एक नया फ्लेवर टेस्ट करवाएं। डेली के बेसिस के हिसाब से मैं इसको इस तरीके के साथ प्रेजेंट करूंगा, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और इसी के साथ इसके ऊपर ऐड कर देंगे दही का। माशाल्लाह से हमारे दही भल्ले कितने यूनिक तरीके के साथ यहाँ पे फाइनली रेडी हो गए हैं। थोड़ा सा इसके ऊपर मैं लास्ट में ऐड करूंगा प्रेजेंटेशन के लिए चाट मसाले का। अगर आप भी कुकिंग के अंदर इंटरेस्टेड हैं, Chinese, Italian, Thai, continental, Arabic cooking सीखना चाहते हैं तो आप हमारे Oghi Food Secrets को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थोड़े से पुदीने के पत्ते मैं इसके ऊपर ऐड करूंगा और इसी के साथ इसके ऊपर मैं ऐड करूंगा इमली का लिक्विड। थोड़ा सा मैंने बचा के रखा था।
आप स्क्रीन पे देख सकते हैं हमारे चटपटे से खट्टे मीठे दही भल्ले फाइनली रेडी हो गए हैं। कितने मज़ेदार से यूनिक सी तरीके के साथ हमारे दही भल्ले रेडी हुए हैं। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये दही भल्ले की रेसिपी कैसी लगी। अपना और अपनी फैमिली का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching this video.